Welcome friends to my YouTube channel PO Guide Tips and Tricks. मैं संजय विश्वास आप सभी का स्वागत करता हूँ इस चैनल पे। आज हम इस वीडियो में देखेंगे SAP back office and point of sale का पासवर्ड हम कैसे चेंज कर सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक देखिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए, हेल्पफुल लगे तो लाइक कीजिए। कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। तो चलिए हम देखते हैं SAP back office and point of sale का पासवर्ड हम कैसे चेंज कर सकते हैं, जो प्रोसीड्योर है वो हम देखते हैं। तो इसके लिए हमें I am portal open करना पड़ेगा। तो I am portal का जो यू आर एल है I M dot indiapost dot G O V dot I N slash identity. तो इस यू आर एल को हम किसी भी ब्राउज़र में ओपन करेंगे एंड ये जो यू आर एल है, जो वेबसाइट है, ये सिर्फ सीफी नेटवर्क में ही ओपन हो सकता है। तो यहाँ पे देखिए ऐसे I am portal यहाँ पे ओपन हो जाएंगे। तो यहाँ पे यूज़र आईडी एंड पासवर्ड से हमें लॉगिन करना है। तो जो हमारा यूज़र आईडी है वो यहाँ पे हम टाइप करेंगे एंड फिर जो पासवर्ड हमें, हमारा जो करंट पासवर्ड है वो पासवर्ड, SAP का जो पासवर्ड है वो यहाँ पे हम टाइप करके यहाँ पे लॉगिन ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे देखिए ऐसे लॉगिन हो जाएंगे एंड यहाँ पे देखिए चेंज my password option यहाँ पे विजिबल हो जाएंगे। तो यहाँ पे चेंज my password option पे क्लिक करके हम पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। एंड अगर आपके पासवर्ड ऑलरेडी एक्सपायर हो गया है तो आप लॉगिन करने के बाद ही डायरेक्टली इस पेज पे यहाँ पे पासवर्ड चेंज पेज पे आ जाएंगे एंड आपको पासवर्ड चेंज करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए यूज़र के नेम रहेंगे, उसके यूज़र आईडी रहेंगे, लास्ट नेम फर्स्ट नेम रहेंगे। तो इसके बाद हमें पासवर्ड सेट करना है। तो पासवर्ड सेट करने के लिए जो नया, नया पासवर्ड हम डालेंगे वो पासवर्ड यहाँ पे न्यू पासवर्ड जो ऑप्शन है यहाँ पे हम टाइप करेंगे new password and new password and जो कॉन्फर्म पासवर्ड है वो सेम रहेंगे। यहाँ पे हम न्यू पासवर्ड डालेंगे, फिर कॉन्फर्म पासवर्ड डालेंगे एंड यहाँ पे देखिए पासवर्ड का जो स्पेसिफिकेशन है वो यहाँ पे मेंशन हुआ है। वो लॉगिन आईडी नहीं हो सकते, आपका पासवर्ड मिनिमम नाइन कैरेक्टर के होने चाहिए and maximum fifteen character, alpha numeric रहेंगे अपर एंड लोअर केस में एंड स्पेशल कैरेक्टर भी रहेंगे। सारी डिटेल्स यहाँ पे कैसे पासवर्ड होंगे वो यहाँ पे मेंशन हुआ है। तो इसके बाद यहाँ पे हम सबमिट कर देंगे। तो ये जो टास्क हमने सबमिट कर लिया है ये यहाँ पे कंप्लीट होना चाहिए I am portal में, फिर हम लॉगिन कर सकते हैं, हमारा पासवर्ड चेंज होंगे। तो उसको भी कैसे चेक करते हैं वो भी हम इस वीडियो में देखेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए, हेल्पफुल लगे तो लाइक कीजिए। कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। तो यहाँ पे जो पासवर्ड चेंज हो रहा है वो हम टास्क यहाँ पे सबमिट कर लिया है। उसके इसको सबमिट होने के बाद इस ये जो टास्क हम सबमिट किया है पासवर्ड चेंज के लिए, ये कंप्लीट हुआ या नहीं and back office and point of sale में कैसे ये पासवर्ड चेंज होंगे वो भी हम डिस्कस करेंगे। तो देखिए यहाँ पे टास्क सबमिट हो जाए हो गया है। फिर यहाँ पे देखिए जो होम ऑप्शन है, इस होम ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे एंड फिर view my submitted task option पे जाके यहाँ पे डेट रेंज हम डाल सकते हैं। डेट डाल के यहाँ पे सर्च करेंगे तो यहाँ पे जो टास्क हमने सबमिट किए थे पासवर्ड चेंज करने के लिए, तो देखिए यहाँ पे चेंज हो गया है एंड यहाँ पे स्टेटस कंप्लीटेड दिखा रहा है। यहाँ पे स्टेटस कंप्लीटेड होने के बाद ही आपके पासवर्ड चेंज होंगे। अगर ये फेल्ड होता है तो आपको फिर से करना पड़ेगा एंड अगर ये पेंडिंग दिखाता है तो आपको वेट करना है। तो यहाँ पे हमारा पासवर्ड चेंज हो गया। अब हम हमारा ऑफिस का जो हाई सिंक है उसको रन करेंगे तो back office and point of sale का पासवर्ड चेंज हो जाएगा एंड SAP का भी पासवर्ड चेंज हो जाएंगे। Thank you friends for watching. अगर आपको वीडियो पसंद है, हेल्पफुल लगे तो लाइक कीजिए, कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को।